Good morning everyone, Gunjan Arora this side. So nifty और bank nifty के बारे में बात करता हूँ। Date fifteenth of December, time eight twenty A M in the morning. और मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी रहने की संभावना आज लग रही है as per global sentiment and as per data reading. तो डेटा के अंदर तो बुलिशनेस है, नो डाउट, कोई डाउट नहीं है, डेटा बुलिश है पहली चीज़। अ, लेकिन ना ग्लोबल मार्केट्स को मैं जस्ट चेक कर रहा था अभी थोड़ी देर पहले, तो वहाँ पे मेरे को लग रहा है कि मार्केट में वॉलेटिलिटी रह सकती है। तो लेवल्स अगर मैं आपसे बात करूँ, अ, डिप में बाय करने की कोशिश करेंगे, हम खुलेंगे एकदम, अ, बराबर से ही, कोई मेरे को लगता नहीं कि हम बहुत ज़्यादा मतलब कोई गैप अप या गैप डाउन खोलेंगे, लगभग हम फ्लैट खोलेंगे। और फ्लैट खोल करके अगर 18,600 के आसपास आकर के हमें बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलती है, यस हम बाइंग करेंगे। और 18,604 के नीचे अगर जाता है तो स्कैल्प हो जाएगा 18,562 तक का। उसके बाद वापस से बाइंग करने की कोशिश करेंगे अगर यहाँ से ऊपर उठता है तो। अगर यहाँ से ऊपर नहीं उठता फिर नीचे जाता है तो अठा-, अगला लेवल आ जाएगा 18,526 का, ठीक है। ये लेवल्स हैं सारे। और ऊपर के लेवल्स अगर मैं बात करूं आपसे 18,634, 18,653 और 18,694 यानी 18,694, ये सब लेवल्स हैं जी। वॉलेटिलिटी खूब रहेगी, मार्केट ऊपर नीचे करेगी। EXPIRY DAY है, EXPIRY DAY के दौरान अपने को आज संभल के काम करना पड़ेगा। ये जो पूरा मंथ चल रहा है ना जी, ये पूरा मंथ एकदम वॉलेटाइल सा चल रहा है क्योंकि ऑल टाइम हाई पे खड़े हैं हम लोग और डेटा ना बार बार बुलिश बन के जा रहा है। अब जो भी मूवमेंट नीचे आती है वो बाय कर ली जाती है, बट लेकिन हमारे स्टॉप लॉस को हमें मैनेज करके चलना पड़ेगा। क्लियर गाइज? तो आज का प्लान एक बार बाय ऑन डिप्स करेंगे और अगर कोई डाटा में, फ्रेश डाटा में चेंजेस आते हैं तो yes I will let you know in the Telegram section. आप टेलीग्राम का लिंक जो है वो, अ, डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ पे, अ, ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा। bank nifty की बात करूँ तो bank nifty के अंदर भी लेवल मैंने निकाले हैं। थोड़ा सा, अ, nifty में आज मैं ज़्यादा, अ, प्रेफर करूँगा, bank nifty भी करूँगा, ऐसा नहीं है। bank nifty में मज़ा आता है, थर्सडे है तो एक्सपायरी के दिन मज़ा आता है bank nifty के अंदर भी। सो 43,970 टूटता है, 43,900 आ जाएगा। बाइंग करने की कोशिश करेंगे डिप में। और अगर सेलिंग की बात करूं मैं तो सेलिंग करने के लिए ना मेरे को 43,900 के नीचे थोड़ा सा और मेरा फिर माइंड जो है बीरिश हो जाएगा, फिर लेवल आएगा 43,900 के बाद बड़े अच्छे अच्छे लेवल्स हैं जी। यहाँ, अ, 43,775 भी पहुंच सकता है बहुत ईजिली, 854 भी पहुंच सकता है। ये सब ये लेवल्स हैं सारे के सारे जो लाइंस खींची हुई हैं आप दिख रहे हो, ग्रीन लाइन सारी, ये लेवल्स आप मार्क कर सकते हो। और इसके लेवल्स भी ना मेरे को रिवाइज करके आपको लाइव मार्केट में देने पड़ेंगे बिकॉज, अ, फ्रेश डाटा के ऊपर बहुत डिपेंडेंसी है आज।
बीटीएसटी का डेटा यानी जो कल डेटा बन के गया है, बड़े प्लेयर्स एफआईआई या जिनको बड़े प्लेयर्स हम बोलते हैं, वो सबने bullish पोजीशन क्रिएट की है। और इवन दो इस बार जो मेन चीज़ मेरे को दिख रही है ना, हर्डल्स बड़ी सारी हैं। अठारह हज़ार sorry forty four thousand two hundred पे तक तो फिर भी ठीक है, उसके ऊपर हर्डल्स ही हर्डल्स हैं, उसके ऊपर अभी इनकी लॉन्ग पोजीशंस क्रिएट नहीं की गई। पुट में शॉर्ट हैं और कॉल में भी शॉर्ट हैं। अगर पुट और कॉल दोनों में शॉर्ट हैं तो इसका मतलब बहुत लंबे से ऊपर नहीं जाएगा। यस, बट ये जरूर है कि फ्रेश डाटा बनेगा, उसमें बहुत क्लैरिटी अपने को मिलेगी कि कौन बंदा जीतने की कोशिश कर रहा है। सो लाइव मार्केट में मैं टेलीग्राम चैनल पर अपडेट करूंगा, ज़रूर करूंगा। आप मेरे को वहां पे ज्वाइन कर लीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा क्या हमारा डेली मॉर्निंग व्यू आपको हेल्प कर रहा है गाइज, क्योंकि अगर हेल्प कर रहा है तो मेरे को मोटिवेशन मिलती है कि मैं आपके लिए रोज़ वीडियोस इस तरीके से बनाता रहूं। और अगर बेनिफिट हो रहा है ना आपको तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको बेनिफिट हो रहा है। Thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया।